Hello friends, welcome to my channel. आज इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसी रेमेडी बताने वाली हूँ जिससे आपका हेयर फॉल पूरी तरह से रुक जाएगा और आपके नए बाल निकलना स्टार्ट हो जाएंगे। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है और इससे अगर आपके गंजापन भी हो रहा है ना तो वहाँ भी नए बाल निकलने लगेंगे। तो चलिए पहले इसके इंग्रेडिएंट देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें लेना है मेथी। मेथी हेयर फॉल को कम करता है, नए बालों का को निकलने में हेल्प करता है और ये बालों को घना, मुलायम और शाइनी बनाने का काम करता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो हमें यूज़ करना है वो है करी पत्ता। इसमें ऐसे ढेर सारे विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जो स्कैल्प को नरिश करते हैं और बालों की जड़ों को मजबूत बनाते हैं। हमें फ्रेश करी पत्ते ही लेने हैं और इसको आप धुलकर साफ़ कर लीजिए और फिर इस तरह इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिए। ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है अगर आपको हेयर फॉल हो रहा है या प्री मेच्योर ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है तो उन सब के लिए ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। और जैसे ही इसके छोटे-छोटे टुकड़े हो जाएं तो अब आपको लेना है नारियल का तेल। नारियल का तेल स्कैल्प में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है जिसकी वजह से हमारा हेयर फॉल ख़त्म होता है और ये फ्रिजी हेयर की प्रॉब्लम को भी दूर करता है। अब हमें इसमें डाल देना है दो चम्मच मेथी दाना और फिर जो हमने छोटे-छोटे करी पत्ते के टुकड़े किए थे वो आपको इसमें डालना है। आपको जितना तेल लगाना है ना आप उतना ही एक बार में लीजिए और इसको तुरंत बनाकर फ्रेश लगाइए तो आपको इसका रिज़ल्ट ज़्यादा अच्छा मिलेगा। वैसे आप इसको बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं अगर आपके पास टाइम की कमी है तो। और इसको लो फ्लेम पे ही आपको पकाना है, आपको तेज़ आंच में नहीं पकाना है वरना इसके पत्ते जल जाएंगे। आपको पत्तों को जलाना नहीं है। इस तरह से स्लो आंच में आप चलाते हुए इसको पका लीजिए और जैसे ही पत्तों का कलर चेंज होने लग जाए, हल्का सा येलो होने लग जाए, आप गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिए। इस रेमेडी से ना आपके नए हेयर निकलना स्टार्ट हो जाते हैं और जिनको भी प्री मेच्योर ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है या जिनके वाइट बालों की प्रॉब्लम है तो आप इसको यूज़ करिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी हंड्रेड परसेंट। और ये देखिए अब पत्तों का कलर चेंज होने लगा है। अब मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है और इसको आप ऐसे ही रख दीजिए ठंडा होने के लिए। ये देखिए हमारा हेयर ऑयल बनके तैयार हो गया है और ये हेयर ऑयल बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इससे आपको तुरंत रिजल्ट मिलेगा। और ठंडा होने के बाद इसको आप छान लीजिए। और अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो इसे हफ्ते में दो से तीन बार अपने बालों में लगाइए। किस तरह लगाना है अभी वो भी मैं आपको लगा के दिखाऊंगी। और इस हेयर ऑयल को अगर आपके पास टाइम नहीं तो आप बना के स्टोर कर लीजिए। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, बालों की नई ग्रोथ होती है। और आपके अगर पतले बाल हैं ना तो इसको आप एक महीने रेगुलर और कंटिन्यूअसली अगर आप यूज़ करेंगे तो आपके बाल घने होने लगेंगे, बालों में चमक आ जाएगी। इसको आपको अपने फिंगर में लेना है और अपने बालों की जड़ों में इस तरह सर्कुलर मोशन में बिल्कुल धीरे धीरे आपको इससे मसाज करना है। अगर आपको हेयर फॉल हो रहा है ना तो आप अपनी जड़ों में घिस करके कभी भी तेल मत लगाइए, हमेशा हल्के हाथों से ऐसे हल्के हल्के करिए। इससे क्या होता है, आपके स्कैल्प का ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है और नए हेयर निकलते हैं और आपके बालों की ग्रोथ भी ना अच्छे से होती है और आपके बाल टूटना भी बंद हो जाते हैं। तो इस तरह से हल्के हल्के टाइम दीजिए अपने बालों को और हल्के हल्के उसमें मसाज करिए। आप रात भर इसको लगा करके अगर रखते हैं ना, मॉर्निंग में आप अपने बालों में शैम्पू कीजिए, आप दो बार में ही आपको रिज़ल्ट इसका पता चल जाएगा। और अगर आप इसको एक से दो महीने रेगुलर यूज़ करेंगे तो आपके बालों में मैजिकल इफ़ेक्ट होने वाला है। इसमें और तीसरी कोई चीज़ मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है, ये खुद ही इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव हेयर ऑयल है हेयर ग्रोथ के लिए। तो चलिए बनाते हैं आप अपनी दूसरी रेमेडी। इसके लिए आपको दो कप करी पत्ता लेना है, फ्रेश लीव्स लेनी है और उसमें दो चम्मच आपको डाल देना है मेथी दाना। और ये भी रेमेडी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इन दोनों रेमेडीज़ को मैंने पर्सनली फॉलो किया है, मैंने वैसा हेयर ऑयल बना के लगाया है। और इस तरह से इसमें आपको दो से तीन ग्लास पानी डाल देना है और इसको आपको तब तक बॉईल करना है जब तक इसका पानी बिल्कुल आधे से भी कम ना हो जाए। मुझे सीवियर हेयर फॉल की प्रॉब्लम हुई थी और मैंने ये दोनों रेमेडीज़ फॉलो की थी और मुझे ना इससे ज़बरदस्त फ़ायदा मिला था। मेरा मेरा हेयर फॉल पूरी तरह से रुक गया है और मेरे नए बाल निकलना स्टार्ट हो गए। इसीलिए मैं कह रही हूँ ये दोनों रेमेडीज़ बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं और हेयर ग्रोथ के लिए तो बहुत ही अच्छी हैं। और इनसे ना बालों में एक सॉफ्टनेस आ जाती है, फ्रीजी हेयर की प्रॉब्लम दूर हो जाती है और अगर आपको प्रीमेच्योर ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है ना तो वो भी पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। आपको इस पानी को तब तक बॉईल करना है जब तक ये आधे से भी कम ना हो जाए। और ये पानी इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव है बालों के लिए कि समझिए आपके बालों की सारी प्रॉब्लम इससे दूर हो जाएगी और ये हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट देता है। अगर आप इसको हफ्ते में दो से तीन बार यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलने वाला है। और फ्रेंड्स, अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये देखिए हमारा पानी बॉईल हो गया है। अब आपको इसको छान लेना है और छानने के बाद इसको पूरी तरह से ठंडा होने के लिए रख दीजिए। और जब ये ठंडा हो जाए तो आप इसे किसी भी स्प्रे बॉटल में भर सकते हैं और या फिर आप इसे कॉटन की हेल्प से अपने बालों की जड़ों में लगाइए इसको और एक से दो घंटे लगा रहने दीजिए। उसके बाद अपने बालों में शैम्पू कर लीजिए। और फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए। Bye bye.